हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sanscari sumit। सामने एक ऐसी गाड़ी खड़ी है भाई जिसने इंडिया के नंबर वन ब्लॉगर को भी भाई छका दिया। सही में एंड में हार के जब नहीं मिली ये गाड़ी तब दूसरी गाड़ी पे शिफ्ट होना पड़ा। आप समझ सकते हैं इस गाड़ी पे कोई सोर्स नहीं चल रहा, कोई भी भाई जैक नहीं चल रहा और इतनी डिमांड चल रही है। ये है अपने पास darkedition की Harrier गाड़ी। आप देख रहे हैं लुक इसका, अपने आप में एक अलग ही रोड प्रेजेंस है इस गाड़ी की। Harrier इतनी ज़्यादा फेमस हुई, उसी का एक जो ट्रेंड चल रहा है ना Black कलर में, Black कलर अब तक टाटा के पोर्टफोलियो में नहीं था, जिसके लिए उन्होंने एक darkedition, मतलब केवल कलर नहीं, जैसे लोग मॉडिफिकेशन करवाते हैं, मॉडिफाई करवाते हैं गाड़ी को, उन्हीं चीज़ों को, उन्हीं इनपुट्स को मार्केट से लेकर और कस्टमर फीडबैक से लेकर गाड़ी में डाला और भाई एक ऐसी चीज़ बना दी जिसको लोग मुड़ मुड़ के देखते हैं सड़क पे। सामने खड़ी है Harrier XZ plus dark edition। आप लुक देख रहे हैं गाड़ी का, भाई कोई पर्सन इसके साथ में आके खड़ा होता है ना तब इसकी जो डायमेंशन है वो समझ में आते हैं। भाई अगर फ्रंट की बात करें तो भाई फ्रंट में आप देख रहे हैं अलग ही चीज़ लग रही है, अलग ही क्लास लग रही है। हेडलैम्प की बात करें तो हेडलैम्प में यहाँ पर आपको डबल यूनिट दे रखी है, लो बीम के लिए यहाँ पर दिया हमको प्रोजेक्टर और साथ में दिया है रिफ्लेक्टर, और उसके साथ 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 में ही बिल्कुल फॉग लैम्प दे दिया है, जो एक तीनों लैंप की एक यूनिट जैसी लगती है, लेकिन वो अलग वर्क करते हैं। अगर इसको नीचे दे देते तो उतना अच्छा नहीं लगता, लेकिन ये बहुत अच्छा डिजाइनिंग है। पूरी की पूरी एक ही जो हमारी केसिंग है उसमें सारी लाइट का यूनिट यहाँ पर दे दिया। बीच में जो टाटा का लोगो है वो यहाँ पर दिया हुआ है और साथ में Harrier, ये बहुत बढ़िया लग रहा है देखने में। और darkedition की वजह से इसको भी डार्क ग्रे शेड में दे दिया है और ग्लॉसी नहीं है, मैटिंग है। ये जो छोटी छोटी Details है, माइन्यूट Details है, उनके साथ बहुत अच्छा खेला है टाटा ने। साइड प्रोफाइल पर अगर आते हैं तो भाई फेंडर पे यहाँ पर दे दिया emblem dark edition, hashtag dark, क्योंकि यही कैंपेन चलाया था जब मार्केटिंग स्टार्ट हुई थी darkedition की। उसमें ब्रिजस्टोन के टायर दे दिया भाई, मैसिव व्हील देखने को मिल रहा है यहाँ पर हमें। और अलग ही एक जो हमारी दूसरी आती है नॉर्मल हमारी Harrier होती है, उसमें हमको, अ, जो व्हील मिलते हैं वो होते हैं डायमंड कट, लेकिन यहाँ पर पूरी तरह से ग्लॉसी और डार्क ग्रे शेड में दिए हुए हैं। जो टायर की प्रोफाइल है वो है two thirty five sixty R eighteen, अट्ठारह इंचर्स हैं और साइड प्रोफाइल बहुत बढ़िया लग रही है। फाइव सीटर के हिसाब से भाई बहुत ही मैसिव लगती है गाड़ी है। ओ आर वी एम हम देखें तो ओ आर वी एम में ही यहाँ पर एल ई डी इंडिकेटर दिया हुआ है। ऑटोमेटिक सामने आपने देखा, अनलॉक होते ही गाड़ी या फिर हम खोलते हैं गेट तो ये अपने आप अपनी पोजीशन में आ जाते हैं। यहाँ पर रिक्वेस्ट सेंसर बटन दिया हुआ है क्योंकि चाबी हमको मिलती है यहाँ पर रिमोट वाली, पुश स्टार्ट बटन है, वो सारी चीज़ें अंदर जाके अभी दिखाऊंगा। नीचे हमको दी हुई है क्लैडिंग, ऑफ रोड थोड़ा सा कैरेक्टर लाने के लिए। और यहाँ पर तो कहना ही नहीं पड़ रहा भाई कि हमारी फ्लोटिंग रूफ है, बी पिलर Black है, सी पिलर, क्योंकि कंप्लीट ये थीम ही Black दी हुई है यहाँ पर।
और धीरे धीरे चलते हैं रियर की तरफ। तो यहाँ पर हमको दिया हुआ है फ्यूल फिलर कैप, 50 लीटर का इसमें डीजल टैंक मिलता है हमको। और जो माइलेज है वो बताती है कंपनी 17 का। अब एक्चुअल में कितना मिलता है वो आपकी चलाई के ऊपर है, आपकी ड्राइविंग जो टेरेन है या फिर आपका ड्राइविंग पैटर्न है उस पर डिपेंड करता है। कुछ लोगों ने, मैंने देखा है, उन्होंने शेयर किया है, 18 तक की भी माइलेज ली है। रियर इसका भाई हमेशा से ही यूएसपी रही है अपने टाइम से, जैसे एक्सयूवी में अपने टाइम से एक आगे स्टेप दे दिया था डिज़ाइन में, वही काम किया यहाँ पर टाटा ने और अपने टाइम से एक आगे स्टेप दिया। जितना लोगों को आगे से ये गाड़ी पसंद नहीं आई उतना पीछे से पसंद आई है। और आप देख रहे हैं कंप्लीट ग्लॉसी का काम ये नॉर्मल Harrier में भी मिलता है आपको। यहाँ पर जो हमारी Dark edition है उसमें ये सारी चीज़ें मर्ज हो गई हैं। पीछे यहाँ पर ये हमको मिल रही है एक क्रोम की स्ट्रिप जो कि वाकई में टाटा के लोगों के साथ बहुत अच्छा कंट्रास्ट बना रही है। यहाँ पर भी Harrier लिखा मिल रहा है, देखने में पता नहीं चलता लेकिन Harrier लिखा हुआ है। पीछे यहाँ पर मिल जाते हैं हमको जो फॉग लैम्प्स हैं रियर के, वो छोटी छोटी Details की बात करूँ मैं तो ये देखिए यहाँ पर आपको हर गाड़ी में जो टाटा है वो कुछ ना कुछ एम्बलम यहाँ पर दे रही है। यहाँ पर हमको इस टाइप से मिल जाता है वाइपर और उसके साथ हमको मिल रहा है डिफॉगर, ऊपर मिल रहा है माउंट स्टॉप लैम्प, छोटा सा एक स्पॉइलर जो कि बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। ऊपर मिल रहा है हमको वहाँ पर शार्क फिन एंटीना। यहाँ पर भी Harrier लिखा हुआ है। Harrier ऐसे ऐसे जगहों पे लिखा हुआ है जो आपको देखने में नहीं दिखेगा, लेकिन पास जब आप आएंगे तब आपको पढ़ के जैसे ही आपको मिलेगा वो खुशी सी अलग होगी। वोकल फॉर लोकल जैसे हर टाटा गाड़ी में लिखा हुआ होता है। और छोटी छोटी लाइटें हैं लेकिन देखने में भाई बहुत अच्छी लगती है। पीछे का जो लुक है वो बहुत बल्कि लगता है। जो ये स्किड प्लेट वाला एरिया है, अलग से नहीं है स्किड प्लेट जो कंट्रास्ट देती, क्योंकि Black एडिशन है पूरा का पूरा तो Black में ही है। टू पॉइंट यहाँ पर दे दिया हमको पार्किंग सेंसर। फिर आ जाता है साइड प्रोफाइल की तरफ, तो साइड प्रोफाइल वही है जो मैंने अभी दिखाई। इस तरह से होता है हमारा 360 व्यू कंप्लीट। गाड़ी आपके सामने थी। अब आती है बात इसके इंटीरियर की, तो चलते हैं इसके इंटीरियर में क्या क्या चीज़ें अंदर टाटा देती है, क्या क्या फंक्शन देती है वो दिखाता हूँ। इंटीरियर में चलने से पहले दिखाता हूँ इसकी की। की मिलती है कुछ ऐसी, फोर बटन की है भाई। यहाँ पर है लॉक एंड अनलॉक, इधर है फॉलो मी लैंप और यहाँ पर मिल जाता है हमको बूट रिलीज का ऑप्शन। फॉलो मी लैम्प से आपको दिख रहा है, यहाँ पर हमको दी हुई है डॉटर जैसा दिख रहा है और लाइट की टोन आप देख रहे हैं। ये है यहाँ पर एलईडी सेटअप। और इसके बाद ये दिखाने के बाद चलते हैं हम इसके इंटीरियर में। मेन चीज़ जैसा फ्रंट है इसका एक्सटीरियर लुक है वैसा ही है इंटीरियर। करेंगे भाई इस तरह से अनलॉक, जो हमारे ओ आर वी एम है वो खुल जाएंगे ऑटोमेटिकली। यहीं पर ही हमको रिक्वेस्ट सेंसर भी मिल जाता है, क्योंकि Black Black है तो दिखता नहीं है ज़्यादा। यहाँ से हम चलते हैं इसके अंदर। तो भाई इंटीरियर की बात करें, अलग ही जैसा सारी टाटा की गाड़ियों में एस यू वीज़ में मिलता है। हैंडल बहुत ही एक कमांडिंग सी पोजीशन दे देता है हमें और ऐसा कॉन्फिडेंस सा फील कराता है कि हम किसी बड़ी गाड़ी में हैं।
और भाई डोर आप देखो, यहाँ पर स्पेस, यहाँ पर स्पेस, यहाँ पर स्पेस, स्पेस बहुत है, जैसे नेक्सॉन में मिल जाता है वैसे ही। चारों पावर विंडो के यहाँ बटन है और उसके साथ साथ जो हमारे ओ आर वी एम है उन्हें कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर बटन दिया हुआ है। उसके बाद बात करें सीट्स की, सीट भाई बहुत बड़ी लग रही है, चौड़ी सीट है और कवर जो है इस पर लेदर वाली फिनिश नहीं लग रही हमें, जैसे हमें लेदरेट फिनिश होती है वो नहीं लग रही, नॉर्मल रैगजीन जैसे कवर लग रहे हैं। थोड़ा सा इसमें प्रीमियमनेस चाहिए थी, ये चीज़ मेरी तरफ से डिमांड है, इसमें प्रीमियमनेस चाहिए थी। और एक चीज़ बहुत अच्छी है, यहाँ पर हमको पावर एडजस्टमेंट दिया हुआ है, ये देखिए आप सीट में बैक हमारा जो है वो एडजस्ट हो रहा है और उसके साथ साथ आगे और पीछे हाइट वगैरह भी हम यहीं से एडजस्ट कर सकते हैं जैसा आपको दिख रहा है। अब बैठते हैं हम ड्राइवर साइड सीट पे। यहाँ पर हमको दिख रहा है, आप देख रहे हैं एनालॉग के साथ साथ पूरा का पूरा डिजिटल क्लस्टर, स्पीड वगैरह की इन्फॉर्मेशन हमको मिल जाती है यहाँ पर एनालॉग डायल में, और बाकी जो भी हमारी गाड़ी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो हमको मिलती है, चाहे आरपीएम हो, चाहे हमारा इसमें फ्यूल वगैरह हो, जो भी चीज़ें हैं सेंसर से रिलेटेड वो हमको मिल जाती है यहाँ पर डिजिटल क्लस्टर में। सेंटर कंसोल तो भाई अल्टीमेट ही है, क्या ही कहें, देखने में इतना अप मार्केट फील होता है। आप ये देखो, मेन यूएसपी इसकी जैसे Harrier में आती थी, जो हैंड ब्रेक है वो अलग ही फील देती है। आर्म रेस्ट यहाँ पर दिया हुआ है और इसमें भी एक स्टोरेज हमको मिलती है, ये रही। 12 वोल्ट का पावर सॉकेट यहाँ पर है और साथ में चार्जिंग के लिए भी अलग सॉकेट दिया हुआ है, वो भी फास्ट चार्जर है और उसके साथ साथ कूल्ड भी है ये। और यहाँ पर ही हम फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। यहाँ पर तीन तीन का फोल्डर दिए हुए हैं, आप देखिए, एक बार में चाहे दो बड़े रख सकते हैं, नहीं तो सेंटर में कॉफ़ी वगैरह के लिए यहाँ पर तीसरा। उसके अलावा मैनुअल गियर बॉक्स है सिक्स स्पीड का और काफ़ी छोटा इसका ट्रैवल है, देखने में बढ़िया लग रहा है। और जो जान है भाई टाटा की गाड़ियों में आजकल, हमारा सेलेक्टर स्विच है, जो ड्राइव मोड है हमारे वो कंट्रोल करने के लिए। इसमें इको भी है हमारा, इसमें स्पोर्ट भी हमारा, सिटी और रेनी, यहाँ पर रफ रोड, इन सब के लिए अलग-अलग दिया हुआ है। ट्रैक्शन कंट्रोल और जो हिल डिसेंट कंट्रोल है उसके लिए यहाँ पर बटन दिया हुआ है। उसके अलावा यहाँ पर कंट्रोल दिए हुए हैं हमारे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के, बहुत प्रीमियम लग रहे हैं, बहुत अप मार्केट लग रहे हैं और ग्लॉसी हैं, इसीलिए यहाँ पर रैप वगैरह चढ़ा के दी जाती है, क्योंकि जरा सा फिंगरप्रिंट ही इस पर बहुत ज़्यादा छप जाते हैं। लेकिन साफ रहे, अलग लुक देता है, हाथ लगने के बाद भाई दुख देता है, ये अलग ही चीज़ है। उसके बाद आ जाते हैं डिस्प्ले पर। भाई डिस्प्ले देखो, गजब सा ही लग रहा है देखने में। और इससे नीचे का जो वेरिएंट है उसमें थोड़ी छोटी स्क्रीन आती है, इसमें थोड़ी बड़ी है। एक्सजेड और एक्सजेड प्लस में ये डिफरेंस आ जाता है। और उसके बाद यहाँ पर कंट्रोल के लिए बटन्स दिए गए हैं, ये चीज़ अच्छी है। हो सकता है आगे अपडेट जो आए, जैसे धीरे धीरे टाटा हटाती जा रही है वैसे ये भी हटा दे, कह कुछ नहीं सकते। स्टीयरिंग देखने में काफ़ी अच्छा है, थोड़े से बड़े Size का है, बीच में हॉर्न के लिए हमको दिया हुआ है, ट्विन हॉर्न है और उसके साथ यहाँ पर ब्लूटूथ और टेलीफोनी के कंट्रोल्स हैं, सारा सिस्टम कंट्रोल करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर इस साइड हमारे क्रूज कंट्रोल के स्विचेस दिए हुए हैं।
इधर बात करें हम ग्लो बॉक्स की, ग्लो बॉक्स में अच्छा खासा स्पेस है भाई, लाइट भी साथ में दी हुई है। यहाँ पर जो टेक्सचर है वो Dark edition की वजह से दूसरा वुडन टाइप का नहीं दिया हुआ जो नॉर्मल में आता है। यहाँ पर हमको ग्रेनी टाइप का दिया है, लेकिन है पूरा का पूरा ये स्मूथ सरफेस, देखने में हमको ग्रेनी फील होता है। यहाँ हमको मिरर मिल रहा है जो कि ऑटोमेटिक है, ये चीज़ अच्छी है। ऊपर भाई जो इसकी यूएसपी है सनरूफ, ऊपर का जो हमारा लाइनर है वो भी Black दिया हुआ है, पूरे के पूरे जो पिलर हैं वो भी Black हैं, और उसके अलावा हर चीज़ अंदर इंटीरियर Black है, बस Black में खेला गया है। लाइट Black हो सकता है ग्रे टाइप का, मैटी Black हो सकता है, या फिर ग्लॉसी Black हो सकता है जैसा यहाँ दिख रहा है। यहाँ से बंद, यहाँ से खुल जाएगी और ऐसे पूरी पीछे चली जाएगी है, ये देख रहे हैं आप, इससे पूरी आगे आ जाएगी। यहाँ पर हमको लैंप दिए हुए वाइट लाइट में जो कि अच्छे लगते हैं काफ़ी। टाटा मोस्टली गाड़ियों में वाइट ही दे रहा है, लेकिन पता नहीं क्यों जो हमारी पंच है उसमें अब येलो लाइट दे दी है, कोई बात नहीं। अब चलते हैं इसके रियर की तरफ। तो भाई स्पेस की तो कोई कमी कह ही नहीं सकते इसमें, ये नहीं कह सकते हम कि भाई लेग रूम कम है या कुछ कम है, अच्छा खासा स्पेस है। बीच का हम्प जो है वो काफ़ी बड़ा है, ये देखो बीच का हम्प काफ़ी बड़ा है और एडजस्टेबल हेडरेस्ट दिए हुए हैं। प्रीमियमनेस काफ़ी आती है गाड़ी में बैठकर। अब कहानी आ जाती है इसके बूट की, तो बूट खोलते हैं इसका पहले। पीछे कैमरा दिया हुआ है यहाँ पर, ये दिखा दूँ, पहले मिस कर दिया था मैंने। और बूट भाई अंधेरा काफ़ी लग रहा है, लाइट जलाता हूँ। बूट इसमें मिल रहा है हमको 425 लीटर का। नंबर्स में थोड़ा कम लगता है इस Size की गाड़ी के लिए, लेकिन डीप नहीं है इस वजह से। सीधा सीधा आप लोडिंग, क्योंकि हाइट पर भी है काफ़ी गाड़ी, अगर ये डीप होता बहुत दिक्कत हो जाती। डायरेक्टली आप इसमें कुछ भी लोड कर सकते हैं। बड़ी सी यहाँ पर पार्सल ट्रे दी हुई है पूरे बूट को कवर करने के लिए। इस तरह से हो जाता है हमारा जो गाड़ी का इंटीरियर है वो कवर। अब आ जाती है बात जो हमारा इसका Engine है, जो पावर है देने वाली, जो इसका दिल है उसकी। तो बोनट खोलते ही हमें यहाँ पर दिखता है रेड कलर में लिखा हुआ 170, ऊपर है क्रायोटेक, तो इसीलिए लिखा है 170 पीएस की पावर जनरेट करता है। क्रायोटेक टेक्नोलॉजी के साथ पेटेंट कराया हुआ टाटा का। लेकिन Engine जो सोर्स किया गया है वो है फिएट की तरफ से 2.0 लीटर का, मतलब 2000 सीसी का Engine है। 170 बीएचपी की पावर दे देता है हमको। और साथ में जो टॉर्क की बात करें साढ़े तीन सौ एनएम का टॉर्क है। चलाने में बहुत पंची, बहुत मतलब एक फील गुड फैक्टर जो होता है चलाने में, वो चीज़ हमको ये गाड़ी दे देती है। Engine सफिशिएंट है, ट्राइड एंड टेस्टेड फिएट बाकी भी गाड़ियों में दे रहा है, मैं उनके नाम नहीं लूँगा यहाँ पर, लेकिन इसमें भी आते हुए टाइम हो गया, लोग काफ़ी खुश हैं, किसी भी तरह की अंडर पावर होने की शिकायत Engine से रिलेटेड इसमें नहीं दी गई। तो ये था इसका पूरा वॉक अराउंड, इंटीरियर, एक्सटीरियर। और अगर डायमेंशन की बात करें तो भाई ऑलमोस्ट 4600 mm इसकी लेंथ है, 1900 mm ऑलमोस्ट इसकी विड्थ है, अच्छी खासी लंबी और चौड़ी गाड़ी है। और ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो भाई 205 mm का कंपनी दे देती है। प्राइसेस की अगर बात करें तो भाई उन्नीस लाख उनहत्तर हज़ार, nineteen point six nine lakhs की आपको एक्स शोरूम पड़ती है। और अगर हम उत्तराखंड की बात करें तो भाई करीब साढ़े बाईस लाख रुपए के आसपास ये गाड़ी आपको On road पड़ रही है।
वीडियो कैसी लगी, गाड़ी कैसी लगी बताना ज़रूर। थोड़ी सी बादल आ गए हैं भाई, लाइटिंग कम हो गई है, मैनेज करना हमने किया है, थोड़ा सा आप कर लेना एंड एंड में। वीडियो कैसा लगा बताना ज़रूर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब कर लेना sanscari sumit चैनल को। जय हिंद।